दोस्तों अभी आप एक स्क्रीनशॉट देख पा रहे होंगे और ऐसे एक नहीं बहुत सारे स्क्रीनशॉट मेरे सामने डेली आ रहा है। बहुत सारे लोग मुझे पूछ रहे हैं कि भाई ये क्या प्रॉब्लम है, जबकि हमारे पास पेज व्यू आ रहा है, इंप्रेशंस आ रहा है, लेकिन क्लिक नहीं है, सीपीसी नहीं है, CTR नहीं है और आरपीएम नहीं है। इसका मतलब अर्निंग ही नहीं है। और ये सिर्फ एक जन के साथ नहीं हो रहा है, बहुत सारे लोगों के साथ ऐसे प्रॉब्लम हो रहा है। और इसका सोल्यूशन के चलते वो लोग बोल रहे हैं भाई कोई दूसरा प्लेटफॉर्म यूज करे या फिर एडेक्स यूज करे, क्या करे। जब यहाँ पे एडेक्स का नाम आ रहा है, एडेक्स भी यहाँ पे एक बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है लोगों के लिए, लेकिन एडेक्स के ऊपर बिल्कुल भी प्रॉपर डेटा अभी तक इंटरनेट पे नहीं है। इसीलिए आज के इस Video में हम लोग एडेक्स के ऊपर बात करेंगे। एडेक्स क्या होता है, मोस्टली आपको एडेक्स का अप्रूवल कैसे लेना है और एडेक्स का बेनिफिट क्या है और एडेक्स किन किन को यूज करना चाहिए और किन को नहीं करना चाहिए, तो वो भी मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊंगा थोड़ा एडेक्स को दिखा के, तभी आप लोग बेहतर तरीके से समझ पाओगे। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम अभी Video को आगे बढ़ाते हैं, सीधे एडेक्स पे ही बात करते हैं। दोस्तों एडेक्स के ऊपर बात करने से पहले सबसे पहले आप लोग एक Video देख लो। जैसे कि अभी आप लोग देख पा रहे होंगे एडेक्स का डेटा लोड होगा, थोड़ा टाइम लग रहा है तो थोड़ा देखिए। यहाँ पे जो आप Video देख रहे हो ये मेरा नहीं है, मैं एडेक्स पे काम नहीं करता हूँ, जो काम करते हैं मैंने उनसे Video लिया है। तो यहाँ पे आप देखो इस तरह से उनका कुछ इंटरफेस दिखता है और यहाँ पे देख सकते हो मोस्टली यहाँ पे अभी डेटा अप्लाई हो रहा है, देख सकते हो इंप्रेशन, रेवेन्यू और सीपीएम वगैरह और विजिबिलिटी वगैरह सब कुछ यहाँ पे दिख रहा है। आपने देखा ये था एडेक्स का इंटरफेस, एडेक्स का एक Video जो कि मैंने आपको दिखाया। अब थोड़ा डिटेल में बात करते हैं AdSense एंड एडेक्स के ऊपर। सबसे पहले एक छोटा सा क्लैरिफिकेशन है, AdSense क्या है, एडेक्स क्या है। दोस्तों AdSense एक मतलब बिगिनिंग प्लेटफॉर्म है, एडेक्स उसका ऊपर लेवल का, सुपीरियर लेवल का प्लेटफॉर्म है, ठीक है। और आप सिर्फ सिंपल डिफरेंस समझो, अगर आपके पास AdSense है तो वहां पे हमें मिलता है कॉस्ट पर क्लिक, अगर कोई क्लिक करेगा तभी हमें पैसा बनेगा। लेकिन एडेक्स के ऊपर इंप्रेशन बेसिस पे पैसा मिलता है, अगर आपके वेबसाइट पे हजार इंप्रेशन आया तो उस हिसाब से पैसा मिलेगा, ठीक है, क्लियर है। AdSense एंड एडेक्स, और जहां पे AdSense लेना बहुत ईजी है अप्रूवल, वहीं पे एडेक्स का अप्रूवल थोड़ा क्रिटिकल है, बहुत रेयर चांस है आपको एडेक्स का अप्रूवल मिले। लेकिन जब ट्रैफिक वेस्ट जा रहा है तो हम सोच ही सकते हैं कि एडेक्स ही ले ले, ठीक है ना। तो अब मेन पॉइंट पे आते हैं, भाई एडेक्स कितने तरह का होता है, और जो कि मैंने आपको Video दिखाया वो वन टाइप ऑफ एडेक्स है, लेकिन इसको छोड़ के भी अदर एडेक्स है, ठीक है, उस पर थोड़ा बात कर लेते हैं और उसके लिए अप्लाई कैसे करें, उसका अप्रूवल कैसे ले, उस पर भी थोड़ा बात कर लेते हैं, और क्या क्या बेनिफिट है वो भी थोड़ा बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले देखो दोस्तों, टाइप्स ऑफ एडेक्स जब बात करेंगे, दोस्तों आपने जो Video देखा वो था पे बाय गूगल, मतलब कि जो एडेक्स है वो आपको पेमेंट करेगा आपका गूगल AdSense अकाउंट के थ्रू, ये जो वीडियो आपने देखा, लेकिन ये एक साइड है और दूसरे साइड में होता है पे बाय कंपनी। कुछ कुछ कंपनी होते हैं उनका आरडीएक्स होता है, जैसे कि आप एग्जांपल के लिए कि चलो इजोइक वगैरह, मैं आपको प्रैक्टिकली में भी दिखाऊंगा, तो वो भी एक आरडीएक्स से ही है, तो वो अपने एंड से पेमेंट करते हैं, वो गूगल के एंड से पेमेंट नहीं आएगा, वो अपने एंड से पेमेंट करेंगे, ठीक है। तो अभी थोड़ा डायरेक्ट एग्जाम्पल के लिए कुछ कंपनी में आपको दिखा देता हूँ, टाइप्स दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे क्या करते हैं, स्क्रीन पे चलते हैं। अभी हम लोग स्क्रीन पे हैं और मैंने कीवर्ड सर्च कर रखा है, जैसे कि देख सकते हो मोनेटाइज मोर, ठीक है। मोनेटाइज मोर पे आ जाने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। दोस्तों ये है एक कंपनी है जो कि आरडीएक्स कंपनी है और ये पे बाय कंपनी, मतलब अगर आप आरडीएक्स ज्वाइन करते हो मोनेटाइज मोर, तो आपको जो पेमेंट वगैरह सब कुछ आएगा मोनेटाइज मोर से ही आएगा, समझ पा रहे हो ना। और मोनेटाइज मोर पे जब पेमेंट आएगा और आपका डैशबोर्ड कुछ इस तरह का दिखेगा। और ये monetize more one of the best platform है एडेक्स के फील्ड में, क्योंकि बहुत सारे कंपनीज को मैंने देखा है, सबसे ज़्यादा जेन्युइन यही कंपनी है मोनेटाइज मोर, ठीक है। और ये एक फॉरेन बेस्ड कंपनी है, इसलिए आपको यहाँ पे ज़्यादा सीपीएम मिलता है, मतलब कम ट्रैफिक पे भी ज़्यादा कमाई होता है। और यहाँ पे सबसे खास बात है दोस्तों, इस पे आपको अप्लाई करने के लिए कोई पे नहीं करना पड़ेगा। अगर आपके वेबसाइट पे ट्रैफिक वगैरह आ रहा है देन आप इजीली इस पे अप्लाई कर सकते हो, और अगर इनका टीम आपको अप्रूवल देता है देन आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो और आपका रेवेन्यू का बूस्ट कर सकते हो। और आप लोग खुद इस वेबसाइट को अच्छे से चेक कर सकते हो, इनके बारे में डिटेल्स कलेक्ट कर सकते हो। और अगर आपके पास लिमिट है और अगर आप चाहते हो कि इस पे डेडिकेटेड वीडियो बनाया जाए कि मोनेटाइज मोर पे कैसे अप्लाई करे, कैसे अप्रूवल ले, कैसे इसको इस्तेमाल करे, एक डेडिकेटेड वीडियो, तो कमेंट करो, तो मैं कोशिश करूंगा इसके ऊपर वीडियो लेके आने के लिए। तो ये था एक प्लेटफॉर्म, मतलब आरडीएक्स कंपनी है और यहाँ पे ये पे बाय कंपनी के रोल पे। लेकिन हमने जो वीडियो देखा, आपको अगेन वो वीडियो थोड़ा प्ले कर देता हूँ। ये जो प्लेटफॉर्म का आपने देखा ये है पे बाय गूगल, मतलब एक parent company, parent Adx company आपको एक पार्टनर के तौर पे लेगा और आपका कुछ परसेंटेज वो रखेंगे, लेकिन आपका जो पेमेंट है वो आपके AdSense के अकाउंट के थ्रू आपके पास आएगा। यह है पे बाय गूगल का सिस्टम, ठीक है। जब आप इस तरह का आरडीएक्स लेने के लिए जाते हो मार्केट पे, आपको कहीं पे भी कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? आपने मतलब कुछ ही लोगों का वीडियो देखा होगा इस तरह का। इस तरह का वीडियो हर कोई नहीं बनाता है अभी के टाइम पे यूट्यूब पे। क्यों नहीं बनाता है भाई? क्योंकि इसका अप्रूवल इतना इजीली मिलता ही नहीं है। इसका जो अप्रूवल कुछ कुछ कंपनीज देते हैं और वो भी पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार रुपया लेते हैं, उसके बाद अप्रूवल देते हैं। और अप्रूवल देने के बाद तब आप इस पे काम कर सकते हो, तब आप इस पे ट्रैफिक ला सकते हो। लेकिन आप यहाँ पे कॉमन क्वेश्चन खुद को पूछो कि भाई अगर ये इतना ज़्यादा चार्ज करते हैं अप्रूवल देने के लिए तो लोग करते क्यों हैं, बेनिफिट क्या है?
बेनिफिट एडेक्स का बेनिफिट है क्या? सबसे पहले देखो AdSense पे आप सबको पता है भाई, हम सोशल मीडिया से ट्रैफिक नहीं ला सकते हैं, एड लिमिट लग रहा है, जो भी कर रहे हैं एड्स लिमिट, अकाउंट डिसेबल सब कुछ हो रहा है। लेकिन एडेक्स का बेनिफिट सबसे पहले जान लेना जरूरी है। एडेक्स का बेनिफिट दोस्तों सबसे पहले एड्स लिमिट, कभी भी एड्स लिमिट नहीं आएगा, चाहे आप मोनेटाइज मोर को इस्तेमाल करो, चाहे आप पे बाय गूगल का कोई भी एडेक्स नेटवर्क यूज कर लो, कोई भी एडेक्स नेटवर्क से अप्रूवल ले लो, आपको एड्स लिमिट नहीं आएगा, बिल्कुल आप सेफ एंड सिक्योर हो आप। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है सोशल ट्रैफिक। आप ट्रैफिक कैसे भी ला सकते हो, वो चलेगा, लेकिन रिलेवेंट होना जरूरी है। ऐसा नहीं कि आप मतलब ट्रैफिक ले रहे हो, वो आके वेबसाइट खोल रहे हैं वापस जा रहे हैं, नहीं, उससे आपको फायदा नहीं मिलेगा, क्योंकि ये एडेक्स है, इंप्रेशन बेसिस पे पैसा देता है। तो आपका अगर वो रिलेवेंट ट्रैफिक होगा तो आपका पोस्ट को क्रॉल करेगा और सारा एड्स देखेगा, तभी आपको पैसा बनेगा। क्लियर है ना? तो ये था ट्रैफिक, मतलब किसी भी तरह का ट्रैफिक चलेगा, लेकिन रिलेवेंट होना चाहिए भाई। Facebook से लाओ, व्हाट्सएप से लाओ, किसी से भी लाओ। Third point, account disable issue. भाई जैसे कि नॉर्मल अगर आप सोशल ट्रैफिक लाते हो, पेड ट्रैफिक लाते हो, अकाउंट डिसेबल हो जाता है, लेकिन यहाँ पे कुछ भी ऐसा नहीं है भाई, कभी भी डिसेबल होगा ही नहीं। आप पेड ट्रैफिक लाओ, फ्री ट्रैफिक लाओ, सोशल ट्रैफिक लाओ, कैसे भी करके लाओ, कुछ भी दिक्कत नहीं है, बस सही ट्रैफिक होना चाहिए, बॉट वगैरह का ट्रैफिक नहीं होना चाहिए, तो आपको यहाँ पे पैसा बनेगा। लेकिन ये जितना इजी है उतना आसानी से आपको मिलेगा नहीं। और मोस्टली आप यूट्यूब में कुछ यूट्यूबर का वीडियो भी देख रहे होंगे, तो कुछ लोग इस पे काम करते हैं और वो लोग सीधे सीधे इस पे लोडिंग करते हैं भाई, पेड ट्रैफिक देते हैं और कमाई करते हैं। आपको इसके बारे में कोई बताएगा नहीं, क्योंकि जो कंपनी है, जो पे बाय गूगल है, ठीक है, पे बाय गूगल है, वो कंपनी ही नहीं चाहते हैं उनके बारे में वीडियो में कोई बताए, उनके बारे में रिवील हो, समझ पा रहे हो ना, इसीलिए वो कंपनीज ही नहीं चाहते हैं, तो कोई कैसे बता सकता है। अगर आप कंटैक्ट लगा के किसी से बात करके आप ये सब अकाउंट वगैरह अरेंज कर लेते हो, अगर आपको भरोसा होता है किसी को पैसा देने के लिए तभी कर पाना, अगर भरोसा नहीं है तो मत करना भाई, क्योंकि पाँच दस हज़ार लोगे दोगे, कोई अगर नहीं दिया सही से आपको अकाउंट वगैरह तो आपका गया, वो डूब जाएगा। तो ये एक अलर्ट है आप सबके लिए, क्योंकि अभी बहुत सारे लोग एडेक्स के पीछे भाग रहे हैं, तो उस चक्कर में बहुत सारे लोग पेमेंट करेंगे लोगों को, और उस कंडीशन में भाई कुछ लोगों के साथ फ्रॉड भी हो सकता है। क्लियर है ना? तो मोस्टली आप लोग जितने सारे लोगों का अभी देख रहे हो यूट्यूब में रेवेन्यू वगैरह एडेक्स में है, तो आप समझ जाना भाई अभी वो लोडिंग कर रहे हैं, वो भी AdSense बूस्टिंग कर रहे हैं, पेड ट्रैफिक ले रहे हैं, वो उनका डायरेक्ट नॉर्मल ब्लॉग का ट्रैफिक नहीं है, ठीक है, जो ऑर्गेनिक आ रहा है, कमाई हो रहा है, वो नहीं है, ठीक है। तो अभी बात करते हैं नेक्स्ट पार्ट में कि भाई अप्लाई कैसे करें, अप्रूवल कैसे ले। सबसे पहली बात, मोनेटाइज मोर पे अप्लाई करने के लिए प्रोसेस सिंपल है। पे बाय कंपनी जितना प्लेटफॉर्म है वो इजीली अप्रूवल देते हैं और ऑब्वियसली आप यहाँ पे विदाउट सिंगल रुपीस अगर आपके पास ट्रैफिक है, अच्छे अच्छे प्लेटफॉर्म को चूज करो, उनके साथ काम करो, आप लोग आसानी से ले सकते हो अप्रूवल और अच्छा खासा कमाई कर सकते हो। लेकिन अगर आप पे बाय गूगल के पीछे भागते हो अप्रूवल के लिए, तो उसके लिए अभी बहुत सारे स्कैमर्स भी हैं, कुछ अच्छे लोग भी हैं जो कि आपको अप्रूवल भी दे सकते हैं, लेकिन उसके लिए कोई पाँच हज़ार मांग सकता है, कोई दस हज़ार मांग सकता है, कोई पंद्रह हज़ार भी मांग सकता है। तो ये कंप्लीटली आपका रिस्क है भाई। पैसा वंस दे दोगे तो उसके बाद आपको रिजल्ट मिलेगा भी नहीं मिलेगा भी, आपको सपोर्ट मिलेगा भी, कोई कुछ नहीं कह सकता। इसलिए इस पे मैं कहूँगा भाई पैसा दे के कहीं पे अगर आप जा रहे हो बिल्कुल मत जाओ। और छोटा मोटा पैसा है दो हज़ार तीन हज़ार इन्वेस्ट कर सकते हो तो अलग बात है, ट्राई कर सकते हो, लेकिन बड़ा अमाउंट नहीं देना है, ठीक है। अभी दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट है भाई किनको एडेक्स यूज करना चाहिए। लोग यहाँ पे सोच रहे हैं भाई अगर आपके पास ऑर्गेनिक ट्रैफिक है, कमाई नहीं हो रहा है, तो आप सोच रहे हो कि भाई एडेक्स लगा लूं, लेकिन उसमें आपको इतना ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा नहीं, क्योंकि एडेक्स है भाई इंप्रेशन बेसिस पे पैसा देता है। अगर आप एक यूजर को 10 पेज विजिट करा सकते हो तो आपको प्रॉफिट मिल सकता है, ओके। लेकिन अगर आपके पास सिर्फ ऑर्गेनिक ट्रैफिक आ रहा है, एक पेज विजिट करके जा रहा है, तो आपका जो AdSense रेवेन्यू था ना उससे भी बहुत कम रेवेन्यू बनेगा, तो आपके लिए तो एडेक्स है ही नहीं। लेकिन जो भी बंदा एक पेज नहीं भाई 10 पेज विजिट करवा सकता है उसके लिए एडेक्स है, और वो लोग अच्छा खासा कमाई कर पाएंगे। और इसके ऊपर अभी कुछ ज़्यादा इंफॉर्मेशन मेरे पास भी नहीं है, अदरवाइज मैं भी आप लोगों को यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता। और जैसे जैसे मुझे इंफॉर्मेशन मिलेगा मैं आपके सामने और भी इंफॉर्मेशन लेके आऊँगा। और जिनको भी मतलब एडेक्स चाहिए, जिनको भी एडेक्स चाहिए भाई, उनके पास ज़्यादा ट्रैफिक है और वो चाहते हो कि आप अच्छा खासा कमाई करो, तो एक काम कर सकते हो। मैं कुछ दिन के बाद कुछ कंटैक्ट मेरे हैं, कुछ लोग एडेक्स पे काम कर रहे हैं, मैं कोशिश करूंगा उसके ऊपर कुछ इन्फॉर्मेशन कुछ अपडेट देने के लिए उनसे आपको कनेक्ट करवा दूंगा। अगर आपको एडेक्स का अप्रूवल चाहिए तो उनसे बात कर सकते हो, ठीक है। लेकिन अभी मैं कुछ नहीं कह सकता हूं क्योंकि भाई मैं भी श्योर नहीं हूं, समझ पा रहे हो ना। तो भाई यहां पे बात सिर्फ इतना है कि एडेक्स के पीछे आप जा सकते हो, मार्केट पे भी उसका हवा चल रहा है, लेकिन भाई वो इतना इजी नहीं है। अगर आपके सामने वाले बंदे पे ट्रस्ट नहीं है तो आप उस पे पैसा ना लगाओ, नहीं तो भाई बुरी तरह से फंसोगे। सिर्फ लोग यहाँ पे एडेक्स का आर रेवेन्यू आपको दिखाएंगे क्योंकि भाई लोडिंग तो हो रहा है ना, पैसा तो बन रहा है ना, तो इसीलिए दिखा रहे हैं लोग, लेकिन भरोसा बहुत कम कर सकते हो इस पर, ठीक है। तो ये था बात एडेक्स के ऊपर अगर जा रहे हो तो संभल जाओ। लेकिन आप कहोगे भाई इनिशियल पे जो हमारा प्रॉब्लम है तो उसको कैसे फिक्स करे, भाई जैसे कि अभी आप देखोगे सेम स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ, इसके लिए आप एक काम करो, आप इजोइक जाओ या फिर आप जाओ जैसे कि ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म है मोनेटाइज मोर जैसे प्लेटफॉर्म, वहां पे जाओ जहां पे आपको पैसा नहीं लग रहा है, आपका ट्रैफिक पे कुछ ना कुछ बनेगा। और जैसे कि मैंने कहा भाई एडेक्स है तो चार पांच पेज विजिट करवाने का कोशिश करो, तभी प्रॉफिट मिलेगा। क्लियर है ना? अदरवाइज आपका तो नुकसान ही नुकसान होगा। तो ये था मेरा पॉइंट कि आप जा सकते हो मोनेटाइज मोर के साथ, मतलब पे बाय कंपनी जो कि ट्रस्टेड है उनके साथ जा सकते हो, लेकिन आप लोग किसी को पैसा देके एडेक्स अकाउंट लेने का कोशिश ना करो। अगर बड़ा अमाउंट मांगा जा रहा है, अगर आपको ट्रस्ट है फिर भी आप कर लो, कोई दिक्कत नहीं भाई, लेकिन एट योर ओन रिस्क। मैं नहीं कहूंगा कि भाई आप वो चीज़ करो, क्योंकि भाई पैसा लगाना वो आपके ऊपर डिपेंड करता है और सामने वाले के ऊपर डिपेंड करता है आप उसको कितना ट्रस्ट कर रहे हो, ठीक है। तो ये था एक मतलब भाई ये कोई प्रैक्टिकल गाइड नहीं है, बस जितना इन्फॉर्मेशन मेरे पास था मैंने आपको बताने का कोशिश किया। और अगर आपका प्रॉब्लम फिक्स नहीं हो रहा है तो आप इजोइक ट्राई करो और भी कुछ कुछ प्लेटफॉर्म ट्राई करो। और मैं आपको पर्सनली रिकमेंड करूंगा भाई AdSense का ज़माना धीरे धीरे डाउन हो रहा है, सो बेस्ट होगा हम अफिलिएट मार्केटिंग पे शिफ्ट कर ले, क्योंकि भाई अफिलिएट मार्केटिंग पे कुछ इशू नहीं है, कुछ इशू नहीं है। अफिलिएट मार्केटिंग पे एक छोटा छोटा प्रोडक्ट उठा के हम अफिलिएट मार्केटिंग कर सकते हैं, जितना ट्रैफिक आएगा उससे हंड्रेड परसेंट कन्वर्जन हमें मिलेगा ही मिलेगा। It means जैसे कि हंड्रेड परसेंट बोल दिया तो मतलब सौ विजिटर आ रहे हैं तो सौ विजिटर कन्वर्ट होंगे, ऐसा नहीं है, मतलब कन्वर्ट मिलेगा, चांस है वहां पे। ऐसा नहीं कि भाई आज एड लिमिट लग गया, कल ये हो गया, कल वो हो गया, कुछ नहीं है। ट्रैफिक आ रहा है तो एटलीस्ट फाइव टू टेन परसेंट का आपको कन्वर्जन रेट देखने को मिल सकता है अगर आप सही से वेबसाइट को बनाते हो तो। इसीलिए दोस्तों मैं बोल रहा हूँ, ठीक है, टाइम है, अब से सुधरें और कुछ करें, दिमाग लगाए। और AdSense के साथ भी ऐसा नहीं कि सबके साथ ये सेम इशू हो रहा है, बहुत सारे लोग अच्छा खासा कमाई कर रहे हैं बहुत सारे मेथड्स पे, और इसमें थोड़ा डीप रिसर्च चाहिए। और मैं कोशिश करूंगा आप लोग डीप रिसर्च करके कैसे हाई रेवेन्यू अपॉर्चुनिटी वाले निच पे काम कर सकते हो उस पर वीडियो बनाने के लिए। तो बस आज का एक जस्ट एक नॉलेज बेस्ड वीडियो था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा मेक श्योर वीडियो को लाइक करें, और ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, और ऐसे वीडियो के लिए मोटिवेट करने के लिए भाई को लाइक भी कर सकते हो वीडियो। और जिनको ज़रूरत है, जो भी लोग परेशान हैं, ये वीडियो उनके पास शेयर कर दो, क्योंकि वो समझ जाए चीज़ों को। तो मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद एंड लेट्स ग्रो टुगेदर।